रश्या जैसे एक महान देश अननाबाव साठे को पहचाना लेकिन हिंदुस्तान नहीं पहचाना और आल रश्या लईव्यृदि के में आज अननाबाव साठे का मूर्थि को बिप्रतिष्टा पंकिया लेकिन बड़ा दुख की बात यह है, रूस सरकार ने अन्नावाव साथे को इंडियन मैक्सिम गोर की कहा है, बारत के मैक्सिम गोर की, उनके प्रती इस देश में कोई सम्मान का भावना नहीं है, यह बड़ी दुख की बात है मंच पर उपस्तित, सम्मानित नेतागन, सी शंकरन दुणड़गे जी, हमारे बीजी देश मुख जी, सी बागीरत बालके जी, सी हरिबाव रातोर जी, गनशाम जी, कदीर मुखलाना जी, बानुदास मुर्कुटे जी, और महारास्टा बियारेस के प्रभारी, सी वम्शिदर राओ जी, मेरे मित्र और महान वेक्ति, अन्नाबाव साटे के पोता, सी सचिन साटे जी, अन्नाबाव साटे के जो वारिश है, सावित्री बाई साटे जी, गनेश जी, आज सचिन साटे ने मुझे ऐसा मोका दिया, जीवन में तो बहुत कुछ करते रहते हैं, कहीं सबा में जाते हैं, कहीं जगा बाशन भी देते हैं, मैं सुबसे पहले यहां इस मंच से महाराश्य के पावन धर्ति को सर जुखा के प्रणाम करता हूँ, और वाटे गाउं जो एक महान विक्ति अन्नाबाव साटे को जनम दिया है, उनके जनमस तल को भी मैं प्रणाम करता हूँ, आज बड़ी प्रसन्नता मिली है, सचिन भाव साटे के तरफ से, आप सुभी लोगों का दर्शन करने का मुझे सवबा की मिला है, अन्नाबाव साटे, उनके जो तरफ, जो कविताएं, सारे समाज के लिए शोशित, पीडित, वंचित लोगों के लिए ही था, सोचलिजम के तरफ भी उनका रुजान था, समीक तो महाराशा के मौर्चा के आगे भी वो चले, बहुत बड़ा सम्मानित, कभी भी थे, इसलिए उनको टाइटिल दिया गया लोग शाहिर, यह बहुत कम लोगों को मिलता है, शाहिर तो कहीं होते हैं, लेकिन लोग शाहिर जो लोगों के लिए, खास तोर पर जो वंचित है, पीडित है, जोशित है, बाटम लाइन में हैं, उनके लिए लिए लिखने वाले, गान रश्या जैसे एक महान देश अन्ना बाव साथे को पहचाना लेकिन हिंदुस्तान नहीं पहचाना उन्होंने पहचाना और खास यहां के प्रदान मंत्री को इतला करके उनको रश्या भी बुला लिया सम्मानित किया और आल रश्या लाइब्रेदी में आज अन्ना बाव साथे का मूर्ति को भी प्रतिष्टा पन किया रश्या कम्यूनिस्ट पाटी के मेंबर जो मैक्सिम गोर्की थे उनका विशेश नावल है मा हम तेल्गु में कहते हैं हम मा उस मा के नाम का जो नवल है मैक्सिम गोर्की का वो पूरे दुनिया में मश्यूर है कई बाश्याओं में उसका ट्रांसलेशन भी हुआ है हर देश में उसका उपलब्दी है लेकिन बड़ा दुख की बात यह है रूस सरकार ने अन्ना बाव साथे इन्डियन मैक्सिम गोर्की कहा है बारत के मैक्सिम गोर्की इतने महान हस्ती जो वंचित के लिए पेड़्ित के लिए कभी कहे चुके है कभी लड़ाईया लड़ चुके है अंके प्रति इस देश में कोई सम्मान का भावना नहीं है यह बड़ी दुख्की बात है सचिन वाओ मेरे पाथ जब आये थे मेरे साथ राजनीति का काम करने के इच्छा लेकर के कुछ किताब मुझे दिये थे जो अना बहुत से अठेके लिखे हुए थे मैंने पूचा है तो अनुरोद करता हूं महाराव से सरकार से कम से कम अब तो जागे अना बहुत साइटे जैस प्रकार का रचनाएं उन्होंने पेश किया है दुनिया के सामने देश के सामने वो किसी एक वर्ग के लिए नहीं होता है सारव जनीन होती है सारे दुनिया के लिए उसमें से ज्ञान मिलता है एक भारत के लिए नहीं सारव जनीन होते है इसको जो भी है मुक्यमंत्री जी शिंडे जी से उनके मंद्रि मंडल से मैं अनुरोद करता हूं कि कम सकम अभी अन्ना बाउट साथे के जितने भी रचनाय हैं उसके पूरी हिंदुस्तान के बाशाओं में ट्रांस्लेट करवा है अंग्रेज में भी ट्रांस्लेट करवा है और वो आगे बढ़े ताके दुनिया को अन्ना बाउट साथे का गरिमा मालूम हो और इसके बाद में मातंग समाज जो हमारे भारत देश का मूल वास्यों का समाज है यह मेरा शब्द नहीं है मातंग समाज का महत्व और मातंग साज का परंपरा आज से नहीं है यह मातंग महामुन के वम्शज है मातंग महामुनी जब शामला देवी के गान गा रहे थे तो माता ने उनके गर्ब में जनम लिया और उनके लिए एक महा कवी कालिदास शामला देवी का स्तोत्र पाट करते हुए उन्होंने खुद लिखा है या कवी ता मेरा नहीं है महा कवी कालिदास कवी का कहा है के मानिक्य वीना मुपलाल एंतीम मदाल साम मन्जुल वाग्विला साम महेंद्र निलज्युति कोमलांगीम मातंग कन्याम मनसास मरान ये कालिदास जी का कहना है येने के मातंग समाज का जो प्रतिष्टा जो गरिमा उनके प्रति गवरो तो ये भारत का पुरान और इधियास का ये परंपरा में भी शरीक है, सचिन बावु साथे जिस प्रकार का मुझे वहाँ हैं हिद्राबाद में भी बताया, अभी मंच पर भी बता रहे थे, कि इनका आदर नहीं होता है, अब अन्ना बाव साथे जैसा महान पुरिश्मान विक्तित्व का आदर नहीं होता है, तो आपका क्या आदर होगा, होगा ही नहीं, देश यह ऐसा है, जब तक हम आवाज उटाके जोर से चिलाते नहीं, तब कोई सुनने वाला नहीं, इस देश में देश का आदर तैसा परतन कीजिए, मैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोडी जी से और महराष्ट सरकार से अनुरोद करता हूं, अन्ना बाव साथे का रचनावं का, उनका विक्तित्व का प्रतिष्टा करना, पुरे देश में जागृत, दुनिया में जागृत करने का प्रयास करना, यह हमारा द उत्र है, उनको रेस्पेक्ट देना हमारा रेस्पेक्ट बढ़ता है, इसलिए, महराष्ट सरकार भी काम करे, और अन्ना बाव साथे का नाम का भारत रत्न टाइटिल देने के लिए, महराष्ट सरकार नामिनेट करके बेजे, और यहां के मुक्यमंत्री, मुक्यमंत्री जी को मैं बता रहा हूं कि हम भी त्यलंगाना सरकार भी अन्नाबाउस साटे का नाम भूज दीते हैं दिली को मैं खुद भी खुद भी तरदान मंत्र को मैं चिट्टी लिखूंगा जो कि मैं खुद यहां आया हूँ हाटे गाउं में देख चुका हूँ आपका जोश भी देख रहा हूँ इसलिए आपसे प्रार्तना है तो यह है बात अगर आप सहे मत हो मेरे बात से सबा एक जुट होकर एक मुटी से तालियां बजाया और इस प्रस्तावों को पारित करें आप लोगों का धन्यावाद और यह प्रस्ताव बना के मैं मानने यह देश मुख जी को शंकर अन्य दोणके जी को प्रातना करूंगा इस प्रस्ताव को दरूर बना के लाए और हम प्रदान मंत्री को चिट्टी के साथ इसको बेजते हैं आगे चलते हैं देखते हैं क्या होता है प्रदान मंत्री मोडी जी से भी मैं अनुरोद करता हूँ अन्ना बाउट साथे को आइडेंटिफाय करना उनका सम्मान करना उनको सम्मानित करना ये देश का सम्मान होगा कुछ और नहीं होगा तो इसलिए प्रदान मंत्री जी से भी मैं अपील करता हूँ कि अन्ना बाउट साथे को बारत रपन टाइटिल देना चाहिए वह विल्कुल इसलिए है यह हमारे बावना है अब कि अर्णा बाव साथे काम है मैं कितना भी कहूं कम है काल यह टाइम तक भी कह सकते हैं उनकी प्रेद सम्मान में लेकिन यह बात मैं जरूर कहाना चाहूंगा शचिन आपके सा आपको आश्वासन देता हूं जब कभी ऐसी वक्ता आता है मातंग समाज को नजरन्दाज नहीं करेगा बियारेस पार्टी और मातंग समाज को साथ लिये चलना का पूरा पूरा प्रयास करेगा मैं आपको सभी जगा मिले पहले जैसा नदरन्दाज नहीं किया जाएगा ये मेरा आपके साथ आश्वासन है आज इस सभा में आकर आज सभी से मिलने का आप से दर्शन करने का मुझे सभा की मिला है इसके लिए मैं आबारी हूँ सचिन साथे का जिन्होंने मुझे आमंत्रन दिया है यहाने का फिर एक बार आप तमाम भाईयों को बहनों को प्रणाम करते हुए मैं सचिन भाव साथे को दन्यवाद देते हुए अपने शब्द को समप्त करता हूँ जै बीम जै अन्नबाव साथे जै महाराष्टा जै भारा धन्यवाद